दोस्तों cartap Hydrochloride का तो नाम आप लोग सुने होंगे और लगभग सभी किसान भाई इसको यूज भी करते हैं और सभी कंपनियों के पास इस कंपोजिशन का दवा अवेलेबल भी होता है। और एक चीज आप लोगों को बता देते हैं कि आईपीएम यानी कि इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के मुताबिक cartap Hydrochloride को सबसे सुइटेबल insecticide भी माना जाता है और किसान भाई इसको बहुत ही ज़्यादा मात्रा में यूज करते हैं, लेकिन इसका जो रिजल्ट है वो सही से नहीं ले पाता है। किसान भाई सोचते हैं कि हमारा जो रिजल्ट है वो इतना ही है cartap Hydrochloride का, लेकिन अगर आप लोगों को बता देते हैं कि सही से अगर इसको इस्तेमाल करते हैं तो इतना अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिल जाएगा कि आप लोग सोचकर हैरान हो जाएंगे। तो आज की वीडियो में हम इसीलिए cartap Hydrochloride के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे देंगे। Cartap Hydrochloride क्या होता है, इसको हम लोग कौन कौन सी फसल पर यूज कर सकते हैं, या फिर cartap Hydrochloride का मोड ऑफ एक्शन क्या होता है, cartap Hydrochloride को हम लोग कौन कौन सी इल्लियों को मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, या फिर cartap Hydrochloride को हम लोग कब, कैसे और कितने मात्रा में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या हम दूसरे दवा के साथ इसको यूज कर सकते हैं, इसका प्राइस कितना होता है, पूरे डिटेल्स में आज हम cartap Hydrochloride के बारे में ही बात करेंगे। तो वीडियो को आप लोगों को लास्ट तक देखना है, बट उससे पहले अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं cartap Hydrochloride क्या होता है और ये कितने प्रकार की होता है। तो cartap Hydrochloride एक कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक एक्शन के साथ काम करने वाला बहुत ही अच्छा insecticide है और इसको आईपीएम यानी कि इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के मुताबिक कहा जाता है कि सबसे सुइटेबल insecticide है cartap Hydrochloride. Cartap Hydrochloride आप लोगों का तीन प्रकार की होता है। एक तो होता है cartap Hydrochloride 50% जो कि एसपी फॉर्मुलेशन में होता है, एसपी यानी कि सोल्यूबल पाउडर होता है। और एक होता है cartap hydrochloride 75% sg formulation में यानी कि सोल्यूबल ग्रेनुअल्स होता है। और एक होता है cartap Hydrochloride 4% gr यानी कि ये 4% में ग्रेनुअल्स फॉर्मुलेशन में होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं cartap Hydrochloride जो 50% एसपी फॉर्मुलेशन में मिलता है वो बाजार में कौन कौन सी ब्रांड का मिलता है। तो वो बाजार में बहुत ही फेमस जो कल्डान नाम पे मिलता है धानुका कंपनी का, या फिर आप लोगों को क्रीटा नाम पे मिलता है कृषि रसायन कंपनी का, या फिर कोरोमंडल कंपनी का पादान नाम पे भी आप लोगों को मिल जाता है। और जो cartap Hydrochloride 75% जो एसजी फॉर्मुलेशन में मिलता है वो भी आप लोगों को धानुका कंपनी का मोर्टार नाम पे मिलता है, या फिर जो आप लोगों को cartap Hydrochloride 4% gr होता है वो भी आप लोगों को धानुका कंपनी का कल्डान 4G नाम पे मिलता है, या फिर जेयू कंपनी का भी क्रीटा 4G नाम पे मिलता है, या फिर और भी विभिन्न ब्रांड का 4G नाम पे आप लोगों को मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। लेकिन इसका जो फॉर्मुलेशन है वो कौन सी फॉर्मुलेशन को हम लोग किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं वो आगे जाके आप लोगों को हम डिटेल्स में बात करेंगे। उससे पहले जान लेते हैं कि cartap Hydrochloride का मोड ऑफ एक्शन क्या होता है। तो cartap Hydrochloride का मोड ऑफ एक्शन दोस्तों ऐसा होता है जो कि ये इल्लियों का हर स्टेज पर काम करता है, यानी कि एक इल्लियों का तीन स्टेज होता है। सबसे पहले एग होता है यानी कि अंडे होता है, उसके अलावा उसके बाद जो होता है वो लार्वा होता है, और उसके बाद एडल्ट होता है। तो ये तीनों स्टेज पर ये अच्छी तरीके से काम करता है और इल्लियों को मारता है।
और आप लोगों को बता देते हैं कि cartap Hydrochloride कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक दोनों तरीके से काम करता है। कॉन्टैक्ट यानी कि क्या होता है, इल्लियों के संपर्क में जैसे दवा आ जाता है तो वो इल्ली खत्म हो जाता है। और सिस्टमेटिक यानी कि क्या होता है, किसी भी पौधे में अगर आप लोग इसको स्प्रे करते हैं तो पूरे पौधे में ये ऑटोमेटिकली फैल जाता है और उसके बाद कोई भी इंसेक्ट अगर उसका पत्तियों से रस चूसता है या फिर तना से रस चूसता है तो बाद में जाके वो भी इल्ली खत्म हो जाता है। तो इस तरीके से कॉन्टेक्ट और सिस्टमेटिक एक्शन में काम करता है। उसके साथ साथ आप लोगों को बता देते हैं cartap hydrochloride translaminar action के साथ भी काम करता है। ट्रांसलेमिनार एक्शन यानी कि क्या होता है, जैसे कि अगर cartap Hydrochloride को किसी भी फसल पर स्प्रे कर दिया और पत्ती के निचली सतह तक ऑटोमेटिकली ये जो दवा होता है वो पहुंचा देता है, क्योंकि cartap Hydrochloride के अंदर ट्रांसलेमिनार एक्शन होता है और ज्यादातर जो इल्ली होता है वो पत्तियों के निचली सतह पे रहता है। इस तरीके से ट्रांसलेमिनार एक्शन के द्वारा काम करने के बाद बहुत ही अच्छे रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलता है cartap Hydrochloride को स्प्रे करने के बाद। आप बात कर लेते हैं दोस्तों cartap Hydrochloride को स्प्रे करने के बाद ये कौन कौन सी इल्लियों के ऊपर काम करता है। तो आप लोगों को बता देते हैं दोस्तों, ज्यादातर किसान भाई क्या करता है, cartap Hydrochloride को धान की फसल पर इस्तेमाल ज्यादा करते हैं, क्योंकि पता है धान की फसल में तना छेदक और जो लीफ फोल्डर होता है उसके ऊपर बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसीलिए cartap Hydrochloride को सबसे ज्यादा किसान भाई धान की फसल में यूज करते हैं। लेकिन आप लोगों को एक चीज बता देते हैं, cartap Hydrochloride को अगर आप लोग सब्जी वर्गीय फसल में भी इस्तेमाल करते हैं तो भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। लेकिन इसको यूज करने का एक सिस्टम होता है, जैसे कि आप लोगों को बता देते हैं cartap Hydrochloride को अगर आप लोग नॉर्मली सिंगल स्प्रे कर देते हैं किसी भी फसल पर, सब्जी वर्गीय फसल में, तो हो सके उतना अच्छा रिजल्ट आप लोगों को नहीं मिलेगा। लेकिन उसी हालत में अगर आप लोगों को सुमीप्रेम या फिर और भी किसी भी दवा को अगर मिला करके, यानी कि एक साथ में कॉम्बिनेशन मिला करके इस्तेमाल करते हैं cartap Hydrochloride को, तो रिजल्ट जो है वो काफी अच्छा निकल करके देता है। तो इसीलिए आप लोगों को बता देते हैं कि cartap Hydrochloride को आप लोग सभी फसल पर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसको रिजल्ट लेने के लिए आप लोगों को किसी और भी अलग से इंसेक्टिसाइड का कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा, तभी आप लोगों को अच्छा रिजल्ट मिल पाएगा cartap Hydrochloride को यूज करने के बाद। और हाँ, cartap Hydrochloride को अगर आप लोग नॉर्मली प्रिवेंटिव तरीके से अगर स्प्रे करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। उसमें आप लोगों को कोई भी प्रकार की इल्लियों का प्रकोप होने नहीं देगा, क्योंकि ये सभी प्रकार इल्लियों के ऊपर काम करता है, चाहे कोई भी फसल हो, मिर्च हो, टमाटर हो, बैगन हो, चाहे कोई भी फसल हो। इस तरीके से अगर आप लोग cartap Hydrochloride को इल्लियों को मारने के लिए यूज करना चाहते हैं तो आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं। आप बात कर लेते हैं cartap Hydrochloride को हम लोग कब, कैसे और कितनी मात्रा में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो cartap Hydrochloride जैसे कि आप लोगों को पहले ही बता चुके हैं कि तीन फॉर्मुलेशन में आप लोगों को मिलता है। एक तो आता है फिफ्टी परसेंट एस पी, जो कि उसको अगर आप लोगों को यूज करना है तो आप लोग उसको डेढ़ से दो ग्राम प्रति लीटर पानी में मिला करके छिड़काव ले सकते हैं। और एक आता है सेवेंटी फाइव परसेंट एस जी, जो कि उसको भी आप लोग लगभग एक ग्राम प्रति लीटर पानी में मिला करके छिड़काव ले सकते हैं। और एक आता है फोर परसेंट जी आर, लेकिन उसको इस्तेमाल करने से आप लोगों को डोज बहुत ही हाई रखना है, लगभग आठ से दस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप लोगों को रखना है, तभी आप लोगों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन cartap Hydrochloride जो फिफ्टी परसेंट एस पी और सेवेंटी परसेंट एस जी मिलता है उसको तो आप लोग छिड़काव के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फोर परसेंट जो जी आर मिलता है उसको आप लोगों को खाद के साथ या फिर नॉर्मली किसी भी खाद के साथ मिला करके अगर आप लोग डालते हैं जमीन पर, तो आप लोगों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा। स्प्रे करने से आप लोगों को हो सके आप लोगों को बुरा रिजल्ट भी मिल सकता है, क्योंकि ये स्प्रे के लिए नहीं बनाया गया है। फाइनली इसका प्राइस की बात की जाए तो cartap Hydrochloride का अलग अलग फॉर्मुलेशन में मिलने के कारण अलग अलग प्राइस होता है। जैसे कि जो 50% परसेंट एस पी फॉर्मुलेशन में मिलता है वो आप लोगों को लगभग 50 ग्राम का जो पैकेट होता है वो लगभग अस्सी रुपए के आसपास मिल जाएगा। हाँ, लेकिन रेट थोड़ा बहुत मार्केट के हिसाब से अलग अलग हो सकता है, उसमें आप लोग ज्यादा ना ध्यान दें। लेकिन जो 75% परसेंट एस जी फॉर्मुलेशन में मिलता है वो 100 ग्राम का प्राइस लगभग आप लोगों को तीन सौ रुपए के आसपास देखने को मिल जाएगा। और जो 4 परसेंट जी आर मिलता है, जो कि फोर जी नाम पे मिलता है मार्केट में, तो वो भी आप लोगों को लगभग 120 से लेकर के डेढ़ सौ रुपये के जी हिसाब से आप लोगों को मिल जाएगा। तो इस तरीके से cartap Hydrochloride को अगर आप लोग इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिल जाएगा। तो इस video में cartap Hydrochloride के बारे में इतना ही। फिर भी अगर आप लोगों का मन में कुछ सवाल है तो नीचे आप लोग कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। और अगर हमारे इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे वीडियो डालते रहते हैं।